हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A55 5G phone में आप लोग double tap screen on and off कैसे कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A55 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको double tap screen on and off करना है, मतलब आप लोग चाहते हो कि जब भी आपके स्क्रीन में आप लोग डबल टैप कर दोगे तो आपका जो स्क्रीन है वो ऑफ हो जाए और आप लोग जो है लॉक स्क्रीन में, मतलब जब ऑफ रहेगा उसी में ही आप लोग डबल टैप करोगे तो फिर से आपका जो स्क्रीन है वो वेकअप हो जाए। तो आपको जब बार बार अपने पावर बटन पे क्लिक करके अपने फ़ोन को टर्न ऑन एंड ऑफ करना नहीं पड़ेगा, आप लोग स्क्रीन में ही डबल टैप करके स्क्रीन ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। तो कैसे आप लोग इसको करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Double tap screen on and off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडवांस फीचर्स का। तो इस एडवांस फीचर्स के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस मोशंस गेस्चर्स का। तो इस मोशंस एंड गेस्चर्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेंगे double tap to turn on screen और double tap to turn off screen. तो अगर आप लोग दोनों को ही ऑन कर दोगे तो अभी आप लोग double tap screen on and off कर सकते हो। तो जब भी आप लोग अपने स्क्रीन में जो है डबल टैप करोगे तो आपका जो स्क्रीन है गैस वो ऑफ हो जाएगा और फिर से आप लोग अपने ऑफ स्क्रीन में ही डबल टैप कर दोगे तो आपका जो स्क्रीन है वो ऑन हो जाएगा। तो बहुत ही इजी टू यूज़ है गाइस। आप लोग जो है बार बार अपने पावर बटन पे क्लिक करके जो है आपको स्क्रीन को ऑन एंड ऑफ नहीं करना है, तो आप लोग इस ऑप्शन को एक बार यूज़ करके देख सकते हो, बहुत ही ईजी टू यूज़ है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy A55 5G phone में double tap screen on and off कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।